Hey everyone, welcome to our channel. अगर आप non-wage नहीं खाते हैं, तो आप मेरे द्वारा बताएगे वेज डाइट से अपनी वाइटमिन B12 की कमी को दूर कर सकते हैं. जैसा कि आपने थमनेल देखी लिया होगा. अगर बहुत से लोग ऐसे हैं, जो लोग नौन वेज नहीं खाते हैं, और वो लोग इस उल्जन में रहते हैं, कि वो अपनी बॉड़ी में वाइटमिन B12 की कमी को कैसे पूरा करें. आज के वीडियो में हम ऐसे वेज फूड बताने वाले हैं, जिने खाकर आप अपनी डाइट से वाइटमिन B12 की पूरती कर सकते हैं. अगर आप वेजिटेलिन हैं, तब जरूर आपको इस बारे में सोचना होगा, कि आप वाइटमिन B12 किन-किन खादे पदार्टों से हासिल कर सकते हैं, ऐसी बहुत से चीज़े हैं, जिने आप अपनी नियमिट डाइट में शामिल करके, वाइटमिन B12 की कमी को पूरा कर सकते हैं, वाइटमिन B12 हमारे शार्यरिक ही नहीं मांसिख स्वास्त के लिए पहुत ज़रूरी है, इस वाइटमिन की वज़ह से दिमाग और तंत्रिका तंत्र दोनों स्वस्त रहते हैं, तंत्र का तंत्र यानि हमारा नर्वस सिस्टम जिसके ठीक तरह से काम करने के लिए वाइटमिन B12 बहुत जरूरी होता है इसके अलावा खून बनाने के लिए सबसे जरूरिक तत्व रेड ब्लड सेल्स के निर्माण में भी वाइटमिन B12 काफी एहम भूमिका निभाता है प्योर वेजिटेरियन है तब आपको जरूर इस बारे में सोचना होगा कि आप वाइटमिन B12 की पूर्ती कैसे कर सकते हैं यहां हम वेजिटेरियन के लिए एक लिस्ट लेकर आए हैं जिसमें आपको ये फूर आइटम हम बताने वाले हैं जिससे आप अपनी इस कमी को दूर कर सकते हैं जिसमें नमबर वन है दूद दही पनीर दूद से भने अधिकांश आइटम में B12 की कमी को पूरा करने की ताकत होती है लॉफेट दही से आव वाइटमिन B12 और वाइटमिन B12 की कमी को पूरा कर सकते हैं साथ ही डाइजेशन भी दूरुस्त रख सकते हैं दूद तो है ही complete food, protein, calcium, vitamin B12 की कमी को पूरा करने के लिए पनीर भी अच्छा option है नमबर दो है सोया बीन सोया बीन का सेवन अनेक प्रकार से किया जा सकता है सोया बीडी तो आप सुबह सबजीब पुलाओ सेंडविच बना कर भी खा सकते हैं सोया बीन का आटा भी आसानी से मिल जाता है सोया मिल्क या टोफू से भी vitamin B12 की कमी को पूरा किया जा सकता है नमबर तीन है oats अगर आप डाइटिंग भी करते हैं तो भी vitamin B12 की कमी पूरी हो सकती है oats एक ऐसा super food है जो fiber से भी भरपूर है और डाइटिंग करने वालों के लिए भी फाइदे मंद है नमबर चार ब्रॉकली ब्रॉकली को चाहे सबजी के रूप में खाएं या सैलड के रूप में दोनों ही तरह से ब्रॉकली सिहत के लिए फाइदे मंद है vitamin B12 की कमी पूरी करने के साथ साथ ब्रॉकली फॉलेट कमी को भी पूरा करती है और हिमोगलोबिन की कमी को भी दूर करती है नमबर पांच है मश्रूम मश्रूम खाने से vitamin 12 की साथ साथ प्रोटीन केल्शिम और आइडन की भी अच्छी मात्रा मिलती है इसमें बीटा ग्लुकॉन भी मौजूद होते हैं जो शरूर को भर्बॉन पोशन देते है आपको मेरे द्वारा दीगई जानकरी कैसी लगी कमेंटर बताईएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इससे सब्सक्राइब कर दे और पासे में जो बैल आइकन बटन है उससे भी प्रेस कर दे ताकि मैं जो भी वीडियो अप्लोड करूँ उसको नौटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए एक बार फिर नए वीडियो के साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए तिल देन टेक केर बाई बाई